हेलो फ्रेंड्स, मैं Abhishek Joshi, electrical engineering Birla group of companies. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे Vaccum Circuit Breaker के मेंटेनेंस के बारे में। आज मैं आपको बताऊंगा कि इंडस्ट्री में जब भी Vaccum Circuit Breaker का मेंटेनेंस लिया जाता है तो ऐसी कौन-कौन सी बेसिक चीज़ें हैं जिसके बारे में आपको ध्यान रखना चाहिए। Vaccum Circuit Breaker का मेंटेनेंस करते वक्त कौन-कौन सी चीज़ें आपको चेक कर लेनी चाहिए, ये सारी चीज़ें आज हम लोग देखने वाले हैं इस वीडियो में। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। दोस्तों, जब भी किसी भी इंडस्ट्री में आप Vaccum Circuit Breaker का मेंटेनेंस लेंगे या किसी भी ड्राइव का मेंटेनेंस लेंगे तो सबसे पहला काम आपको करना होता है इलेक्ट्रिकल आइसोलेशन लेना। देखिए, इलेक्ट्रिकल आइसोलेशन लेने का मतलब ये है कि अगर आप किसी पर्टिकुलर Vaccum Circuit Breaker का मेंटेनेंस करना चाहते हैं तो सबसे पहले तो आपको उस सर्किट ब्रेकर को डिस्चार्ज करना पड़ेगा, सर्किट ब्रेकर को ऑफ करना पड़ेगा और रैक आउट करना पड़ेगा। अगर आपका सर्किट ब्रेकर चार्ज्ड है, अगर आपका सर्किट ब्रेकर करंट फ्लो करवा रहा है, उसका कॉन्टैक्ट अभी मेक पोजीशन में है, तो आप सर्किट ब्रेकर का मेंटेनेंस नहीं ले सकते। ये सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़रूरी है। कभी भी ये मत सोचिएगा कि सर्किट ब्रेकर अगर चार्ज्ड कंडीशन में है, रनिंग कंडीशन में है, तो उस केस में आप सर्किट ब्रेकर को मेंटेनेंस में नहीं लेंगे। सबसे पहले आप आइसोलेट करेंगे आपके सर्किट ब्रेकर को, सर्किट ब्रेकर को रैक आउट करेंगे। पूरा आइसोलेशन प्रोसीजर कंप्लीट होने के बाद ही आप अपने मेंटेनेंस का काम शुरू कर सकते हैं। अब दोस्तों, सबसे पहली चीज़ जो Vaccum Circuit Breaker के मेंटेनेंस करते वक्त आपको चेक करना चाहिए वो होता है कॉन्टैक्ट बर्निंग को चेक करना। देखिए, जब भी आप सर्किट ब्रेकर को रैक आउट करेंगे, ब्रेकर की जो ट्रॉली होती है उससे सर्किट ब्रेकर को कंप्लीटली आउट कर देंगे, तो सबसे पहली चीज़ जो आपको देखनी चाहिए वो होता है कॉन्टैक्ट बर्निंग को चेक करना। देखिए, कॉन्टैक्ट बर्निंग को चेक करने का मतलब ये है कि जब भी कोई सर्किट ब्रेकर लंबे टाइम पीरियड के लिए ऑपरेशन में रहता है, जब भी वो मल्टीपल टाइम ऑन और ऑफ होता है, तो उसके वजह से सर्किट ब्रेकर के जो कॉन्टैक्ट्स होते हैं उसमें हीट फॉर्मेशन होने लगता है, जिसके वजह से जो कॉन्टैक्ट है उसमें कार्बन डिपोजिशन हो जाना या फिर कॉन्टैक्ट में बर्निंग जैसी चीज़ हमें देखने को मिलती है। तो सबसे पहली चीज़ मेंटेनेंस पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो कॉन्टैक्ट बर्निंग हुई है उसको आपको ट्रेस आउट करना है, उसको आपको क्लीन आउट करना है। और अगर एक्सट्रीम कंडीशन में बर्निंग बहुत ज़्यादा हो गई है तो आपको कॉन्टैक्ट उसके रिप्लेस करने पड़ेंगे, जो आर्म्स है उसको रिप्लेस करना पड़ेगा। पर यह काफ़ी रेयरली होता है क्योंकि टाइम टू टाइम हम लोग सर्किट ब्रेकर का मेंटेनेंस लेते रहते हैं। तो अगर आर्म्स के कॉन्टैक्ट में बर्निंग हुई भी है तो भी क्लीन करने से वो सॉर्ट आउट हो जाता है, आर्म्स रिप्लेस करने पड़े ऐसा बहुत ही कम होता है। लेकिन आर्म्स में जो कॉन्टैक्ट बर्निंग हुई है उसको चेक आपको ज़रूर करना चाहिए। जो भी बर्निंग स्पॉट है उसको थोरोली क्लीन करके आपको मेंटेनेंस करना चाहिए। इसके बाद दोस्तों आता है एक्सटिंग्विशिंग चैम्बर। देखिए, एक्सटिंग्विशिंग चैम्बर का काम यह है कि सर्किट ब्रेकर में जब भी हम लोग सर्किट ब्रेकर को ऑफ करते हैं, जब भी सर्किट ब्रेकर के कॉन्टैक्ट्स एक दूसरे से अपार्ट होते हैं, तो उसके वजह से फिक्स्ड कॉन्टैक्ट और मूविंग कॉन्टैक्ट के बीच में एक आर्क फॉर्मेशन होता है। इस आर्क को एक्सटिंग्विश करने का काम होता है एक्सटिंग्विशिंग चैम्बर का, यानी एक्सटिंग्विशिंग चैम्बर में जो भी आर्क एक्सटिंग्विशिंग मीडियम है उसका यूज़ करके हम लोग आर्क को इंटरप्ट करते हैं। जैसे Vaccum Circuit Breaker में हम लोग वैक्यूम का यूज़ करते हैं आर्क को इंटरप्ट करने के लिए, S F six circuit breaker में एस एफ सिक्स गैस का यूज़ किया जाता है आर्क को एक्सटिंग्विश करने में।
तो ये जो आर्क एक्सटिंग्विशिंग चैम्बर है, आर्क को एक्सटिंग्विश करने का काम इसी चैम्बर में होता है। तो जब भी हम आर्क को एक्सटिंग्विश करते हैं तो उसके वजह से भी जो कॉन्टैक्ट्स होते हैं अंदर, उसमें बर्निंग हमें देखने को मिलती है, क्योंकि जो आर्क होता है उसके वजह से high amount of current flow होता है, हीट फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा होता है सर्किट ब्रेकर के अंदर। तो इसलिए जब भी आप सर्किट ब्रेकर का मेंटेनेंस लेंगे तो जो आर्क एक्सटिंग्विशिंग चैम्बर है, जहां पर आपके दो कॉन्टैक्ट्स के बीच में आर्क फॉर्म हो रहा है, उन कॉन्टैक्ट्स पर बर्निंग स्पॉट आपको चेक कर लेना चाहिए, उसको भी आपको थोरोली क्लीन कर लेना चाहिए। इसके बाद दोस्तों बात आती है सर्किट ब्रेकर के ओवरऑल मैकेनिज्म की। देखिए सर्किट ब्रेकर का जो आउटर कवर होता है उसको जब आप रिमूव करेंगे तो कुछ इस तरीके से आपको पूरे सर्किट ब्रेकर का मैकेनिज्म देखने को मिलेगा। ये जो सर्किट ब्रेकर का मैकेनिज्म है इसमें क्लोजिंग कॉइल भी होती है, ट्रिपिंग कॉइल भी होती है। सर्किट ब्रेकर में बहुत सारे ऑक्सिलरी स्विचेस होते हैं, वो भी सभी आपको यहीं देखने को मिलते हैं। तो over a period of time ये जो बहुत छोटे छोटे ऑक्सिलरी स्विचेस है या आपकी जो ट्रिपिंग कॉइल है, क्लोजिंग कॉइल है, इन सभी में डस्ट फॉर्मेशन होने लगता है, डस्ट डिपोजिशन होने लगता है। तो जब भी आप सर्किट ब्रेकर का मेंटेनेंस लेंगे तो डस्ट को भी आपको थोरोली क्लीन करना है, क्योंकि सर्किट ब्रेकर के जो ऑक्सिलरी स्विचेस होते हैं, ऐसा हो सकता है कि डस्ट फॉर्मेशन के वजह से ये जो ऑक्सिलरी स्विचेस है ये अपना काम प्रॉपरली नहीं कर पाए। तो जब भी आप सर्किट ब्रेकर का मेंटेनेंस लेंगे तो सर्किट ब्रेकर का जो पूरा मैकेनिज्म है उसको आप प्रॉपरली क्लीन करेंगे। कॉन्टैक्ट क्लीनर के हेल्प से भी किया जाता है, ब्लोअर मार के भी ओवरऑल क्लीनिंग की जाती है। मेन चीज़ ये है कि आपके सर्किट ब्रेकर का जो मैकेनिज्म है ये डस्ट फ्री रहना चाहिए, इसमें डस्ट डिपोजिशन या कार्बन डिपोजिशन जैसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा दोस्तों सर्किट ब्रेकर का जो मैकेनिज्म होता है जिसमें नंबर ऑफ ऑक्सिलरी स्विचेस होते हैं, बहुत सारी कंट्रोल वायरिंग होती है, इसकी टाइटनेस भी आपको चेक करनी चाहिए, क्योंकि अगर मान लीजिए सर्किट ब्रेकर के मैकेनिज्म में जो भी कंट्रोल वायरिंग है इसमें अगर कहीं भी लूज कनेक्शन रहता है, कहीं भी अगर पार्शियल कॉन्टैक्ट फॉर्मेशन रहता है, तो उसके वजह से आपके सर्किट ब्रेकर में न्यूसेंस ट्रिपिंग आ सकती है, आपके सर्किट ब्रेकर का जो ऑपरेशन है उसमें इंटरप्शन हो सकता है। हो सकता है आपका सर्किट ब्रेकर कभी क्लोज ही ना हो, हो सकता है आपका सर्किट ब्रेकर कभी न्यूसेंस ट्रिपिंग प्रोवाइड कर दे कि ट्रिपिंग की ज़रूरत नहीं थी पर फिर भी सर्किट ब्रेकर ट्रिप हो गया। तो इस तरीके की जो प्रॉब्लम्स है ये लूज कनेक्शंस के वजह से भी होती है। बहुत बार ऐसा होता है कि सर्किट ब्रेकर के जो ऑक्सिलरी स्विचेस है या जो कंट्रोल वायरिंग है वो प्रॉपरली टाइट ना होने के वजह से पार्शियल कॉन्टैक्ट फॉर्म होकर रहता है। तो जब भी ये कॉन्टैक्ट ब्रेक हो जाएगा क्योंकि कनेक्शन लूज है तो उसके वजह से भी आपके सर्किट ब्रेकर का जो सर्विस है वो इंटरप्ट हो जाता है। तो इसलिए जब भी आप सर्किट ब्रेकर का मेंटेनेंस लेंगे तो जो भी आपकी कंट्रोल वायरिंग है, जो भी ऑक्सिलरी स्विचेस की वायरिंग है, इन सभी की टाइटनेस आपको एक बार चेक कर लेनी चाहिए ताकि लूज कनेक्शन के वजह से आपको कोई प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। जब ये सारी चीज़ें आप चेक कर ले तो आखिर में आपको सर्किट ब्रेकर को मैकेनिकली स्विच ऑफ और स्विच ऑन करके ज़रूर देखना चाहिए। इसका मतलब ये है कि आप मैन्युअली सर्किट ब्रेकर की स्प्रिंग को चार्ज करेंगे और सर्किट ब्रेकर पे दो बटन्स लगे रहते हैं उसको मैन्युअली स्विच ऑन और स्विच ऑफ करने के लिए। तो आप मैकेनिकली यानी कि मैन्युअली खुद से सर्किट ब्रेकर का स्प्रिंग चार्ज करके उसको ऑन और ऑफ करके देखेंगे ताकि आप ये चीज़ देख पाएँ कि उसका क्लोजिंग और ट्रिपिंग ऑपरेशन प्रॉपरली परफॉर्म हो रहा है या नहीं हो रहा।
इसके बाद जब आप सर्किट ब्रेकर को रैक इन करेंगे, यानी कि सर्किट ब्रेकर का जो चैम्बर होता है उसमें वापस से इंसर्ट करेंगे, तो सर्किट ब्रेकर में एक टेस्ट पोजीशन होती है। देखिए नॉर्मली सर्किट ब्रेकर में एक सर्विस पोजीशन होती है। जब भी सर्किट ब्रेकर नॉर्मल ऑपरेशन में होता है तो वो सर्विस पोजीशन में होता है, पर अगर आपको सर्किट ब्रेकर को ट्रायल लेना है, सर्किट ब्रेकर को टेस्ट करना है कि उसकी ट्रिपिंग और क्लोजिंग मैकेनिज्म प्रॉपरली वर्क कर रही है या नहीं कर रही, तो ये काम आपको टेस्ट मोड में करना होता है। क्योंकि जब आप सर्किट ब्रेकर ऑन करेंगे तो हम ये नहीं चाहते कि सप्लाई मोटर में जाए, हम सिर्फ सर्किट ब्रेकर को चेक करना चाहते हैं। तो ऐसे में सर्किट ब्रेकर को आप टेस्ट मोड में रखेंगे और जो टीएनसी स्विच होता है, इसको हम लोग टीएनसी स्विच कहते हैं, इस स्विच का यूज़ करके आप सर्किट ब्रेकर को क्लोजिंग कमांड और ट्रिप ये दोनों ही प्रोवाइड करवा सकते हैं। तो इस टीएनसी स्विच का यूज़ करके आप सर्किट ब्रेकर को टेस्ट पोजीशन में ऑन और ऑफ करके देखेंगे। इससे आपका जो क्लोजिंग सर्किट है और आपका जो ट्रिपिंग सर्किट है ये पूरा ही एक बार इंस्पेक्शन हो जाएगा, पूरा पाथ आप कंप्लीटली चेक कर पाएंगे और आपके सर्किट ब्रेकर का मेंटेनेंस यहाँ पर आप प्रॉपरली वाइंड अप कर सकते हैं। तो दोस्तों एक Vaccum Circuit Breaker का मेंटेनेंस लेते वक्त या कोई भी जो एच टी ब्रेकर्स होते हैं उनका मेंटेनेंस लेते वक्त ये कुछ जनरल चीज़ें हैं जो आपको चेक कर लेनी चाहिए। कुछ कुछ चीज़ें अलग हो जाती है, जैसे आप S F six circuit breaker का मेंटेनेंस लेंगे तो कुछ चीज़ें अलग हो जाएगी, क्योंकि एस एफ सिक्स गैस के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ चीज़ें आपको और चेक करनी पड़ेगी। पर एक जनरल इंस्पेक्शन की बात करें तो ये सारे पॉइंट्स एक Vaccum Circuit Breaker या किसी भी एच टी और एल टी सर्किट ब्रेकर में आपको ज़रूर चेक करना चाहिए। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं आपसे मिलता हूँ कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.